सो, इतना फायदा हम हमारा आहार से पाना है और हम ढूंढ रहे हैं डॉक्टर्स के पास। ये डॉक्टर्स का सही पता आपको चलना है। कहाँ से मिलता है doctors? Doctors are all made in this fashion, so they are not trained for health, they are trained to manage the diseases. But doctor का पता तो हमको स्वास्थ्य के लिए जाना था। So what it means in the modern world, आधुनिक युग में डॉक्टर का निर्वचन ही बदल गया है। सो, सही डॉक्टर कहाँ ढूंढे हम? ढूंढने का जरूरत नहीं है, क्योंकि भगवान ने हमारा पेट में ये प्रकृति से जोड़कर ये सिम्बायोटिक माइक्रोब्स को हमारा अंदर बिठाया है। सो, उसको भी हम हटा दिया है। कैसे? ये स्टेरॉइड्स, एंटीबायोटिक्स। एंटीबायोटिक्स का क्या काम है? To kill the microbes. So बच्चे बच्चे small kids get some viral infection, antibiotics को लगाते हैं लोग। हुआ वायरल इन्फेक्शन मालूम है हमको, लेकिन लगाते हैं एंटीबायोटिक्स। क्यों? ताकि बैक्टीरिया ना अटैक करे, पहले से हम उसको मार देंगे। इस वजह से हमारा बच्चों का पेट में मां जब जन्म देता है, वो योनि से बाहर निकलता है, उसी समय उसको जरा माइक्रोब भी इंक्यूबेट करता है। वो भी नहीं कर रहे हैं हम, क्योंकि हमारा सिजेरियन डिपार्टमेंट ज्यादा होना है। हर baby now eighty out of hundred are caesarean births. क्या हो रहा है? सो you want to, ये बहुत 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 प्रमुख और वेरी इंपॉर्टेंट मुद्दा है कि हम हमारा माँ से वो सिम्बायोटिक माइक्रोब्स को हमारा पेट में डाले।
उससे बनता है हमारा पहला इम्यूनिटी, उसके बाद आपका दूध बनता है। Afterwards your antibodies come, because even for that antibodies to be distributed properly, हमारा अंदर, ये मैं बात कर रहा हूं एक दिन का बच्ची, एक दिन का बच्चा, उस सब अच्छा अच्छा न्यूट्रिशन वालों को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए कहाँ कितना प्रमाण में हमको चाहिए। ये एंटीबॉडीज कहाँ चाहिए? नाक के पास, गले के पास, वो कोलेस्ट्रम, वो एंटीबॉडीज को वहां भेजना है ना। अंदर हम पी लिया है दूध, उसके बाद ये डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क को हम सिखाना है, वो सिखाने वाला ही है ये माइक्रोब्स। हमारा साथ जीवकोश के साथ इतना ट्रांसमीटर्स, इतना रेगुलेटर्स, मॉड्यूलेटर्स, ट्रिगर्स, सब कुछ में बनाने में ये माइक्रोब्स का रोल है। इसीलिए गट माइक्रोब्स का बहुत बहुत सारा हम रेस्पेक्ट देना है। सो, हर रोज हम बेबी बनाने के बाद, बनाने के वक्त ही हम ये काम शुरू किया है। क्या? Anti bacteria, anti anti anti, ये है साइंस। सो हम Millets से कैसे ये भर सकता है? हम हमारा खोया हुआ डॉक्टर को अंदर बिठाना है, वही है हमारा पहला काम। Very simple. So doctor हम क्यों ढूंढे यहां वहां वहां वहां? सो हमको मालूम हुआ है कि हम हमारा ये जीवन शैली से, आधुनिक जीवन शैली से ये बहुत क्रूयल, क्रूकेड, क्या क्या शब्द, हमारा शब्दकोश तो बहुत छोटा है, विस्तार नहीं है हिंदी में। It's good that I don't have big words. <laughs> ऐसा होता है ना, <laughs> हम कुछ शब्द ऐसा नहीं करें। So this is where our life begins. क्यों मैं ऐसा बात कर रहा हूं? We have done such a horrible thing, so our babies are not getting the right things. And ये सब होता है कब? हम इस बेबी को वो ऑखर कलर सनरेज को दिखाए। This was our रियाज, रिश्ता, संप्रदाय। When babies are born, first thing you do is show him to the early morning sun. कभी कहीं कहाँ पे भी ये डॉक्टर बता रहे हैं आपको, any gynecologist telling you to do this?
Because to control, to regulate the health of the microbes, you need that particular hormone release. The निर्नाल ग्रंथि सही काम करना है। कैसे काम करना है? जोड़ने का, इंटीग्रेट करने का, रेगुलेट करने का, symbiotically living with. So people are thinking you get vitamin D from sun rays. वो तो only one small thing. And especially when the rods and cones are created, generated by God. हमको भगवान ये आंख दिया है, वो rods and cones reflected light को भी देख सकते हैं। लेकिन जब सूरज का वो काशाय रंग किरण आता है, हम डायरेक्टली देख सकते हैं। That is the exception. मैं बोला था आपको exception, oxygen, sulphur breathing bacteria, ऐसा ही हमारा आंख में ये एक्सेप्शन है। आप सूरज को कब देख सकते हैं? Directly when the orange colour sun is. That is the connection, material to non material connection. वही होता है वो क्षण में हमारा सबका सब निर्नाल ग्रंथि का फाइन ट्यूनिंग बन जाता है। Hormonal corrections, corticosteroid metabolisms are all dependent on that particular moment. So वो क्यों चाहिए हमको? वो सही तरफ हमारा माइक्रोबियल का रिश्ता बनाने में बहुत जरूरी है, है ना? सो, हम माइक्रोब्स को Khamir बना के पीने का तरीका डॉक्टर खादर डिस्कवर किया है, अच्छा है, लेकिन उसका कनेक्शन कौन करेगा? वो करेगा भगवान। हम भगवान के पास जाना है, भगवान का एजेंट है हमारा सूर्य भगवान। वो रेशा, वो रश्मि से, सूर्य किरण का रश्मि से जागृत होता है। हमारे अंदर ए रियल डॉक्टर को बिठाने में बहुत जरूरी है। यही था हमारा संप्रदाय। When a baby is born, what do you do? ये तेल का तिल, तिल का तेल लगा के ये पहला पहला सूर्य किरण का नहाना बहुत जरूरी है। Is there anyone doing that? Did any gynecologist tell you to do this? And we call this science, advanced science.
क्यों हम नहीं कर रहे हैं? इतना सारा साइंस इसमें है, why are we not doing it and why it is not written in any of the medical uh, curriculum? Microbes क्यों चाहिए? इतना माइक्रोब्स पे हम बात करें, क्यों क्यों माइक्रोब्स चाहिए? क्योंकि हमारा अंदर होने वाला हर जीव रासायनिक प्रक्रिया में ये माइक्रोब्स का ज़रूरत है, ये सूक्ष्म जीव का ज़रूरत है। वो बैक्टीरिया हो, वायरस हो या फंगस हो, कुछ भी हो, the micro world is necessary for us to perform activities. ये बहुत ज़रूरी काम है हमारा हर जीव रासायनिक प्रक्रिया समतोलन से हर वक्त हर क्षण में बिताना हमारा पहला पहला आद्य कर्तव्य है, है ना। सो इसीलिए हम ये माइक्रोबियल कंकॉक्शन को सही तरह से बिताना बहुत ज़रूरी है। ये काम होता है, ये प्लेटफॉर्म बनाता है हमारा Millets पे ये soluble fiber and insoluble fiber. Insoluble fiber क्या करता है हमारा गट में, that is from rectum to big microbes, that is big intestines, large intestines कहते हैं। ये सारा जगह को ये जाके इनहेबिट कर सकता है। बट जब हम एंटीबायोटिक्स लेते हैं, स्टेरॉइड्स लेते हैं, ये सब गायब होने का शुरू करता है। So knowingly we are killing this wonderful mechanism. क्यों? इसीलिए कि आपको प्रॉब्लम्स आता ही रहे। सो, वही का कारण है हमारा प्रोटोकॉल्स में जब भी बताता हूँ, फर्स्ट Khamir पियो। Khamir क्या है? मिलेट से हम बनाते हैं। हर एक दाना को हम भिगो के सारी समय, वो भिगोना है आठ घंटे क्या, तो आठ घंटे हम उसको देखने को नहीं बोला। No, people say oh cooking with millet very difficult. क्यों? भिगोना है। So did I ask you to go on looking at the thing? दो मिनट का काम है, पानी डाल के आठ घंटे कहीं पे जाओ, सो उसका काम वो कर लेता है। आठ घंटे के बाद पंद्रह मिनट पकाओ बस। एक टम्बलर को दस गुना पानी लगाना है, चाहे तो बीस गुना भी लगा सकते हैं।
और उसको पका दो पंद्रह मिनट और मिट्टी का बर्तन में कपड़ा बांध के रखो। गर्मी हुआ तो छः घंटे, सर्दी हुआ तो आठ से दस घंटे, बस इतना ही। सो Khamir बनाना बहुत आसान है या बहुत मुश्किल है? दो मिनट, माँ नहीं चाहिए, बाप नहीं चाहिए, मिनट्स बन सकता है नूडल्स, है ना? वैसा ही हम एक एडवर्टाइजमेंट लगाना है। Two year old baby also can do this. बहुत का क्या काम है, मेघना शुक्ला नहीं चाहिए इसके लिए। Why do we need मेघना शुक्ला? इतना आसान है। इसमें when you have different fiber, ये तरह तरह का रेशा है, ब्राउन टॉप में रेशा है, ये रेशा हमारा पचननाल को मुंह से गुदाद्वार तक सब कल्मषों को निकलने का ये रेशा भगवान ने बनाया हुआ है। बारह पॉइंट पाँच परसेंट रेशा बना हुआ है। सो, इस रेशा में स्पेशलिटी ये है कि हम हमारा मुंह से गुदाद्वार तक इतना भी पार्ट्स है, अंग है, वहाँ पैदा होने वाला कल्मषों को ये फाइबर आज से आज, क्षण के क्षण में, हफ्ते के हफ्ते में निकाल सकता है और बाहर ला सकता है। ऐसा मल रूप में, मूत्र रूप में और स्वेद रूप में और निश्वास का एक कार्बन डाइऑक्साइड और अपान वायु बोलते हैं, नीचे से उतरता है, वो भी एक तरह वायु मालिन्य है हमारा। सो, अंदर इस चार तरह का क्लीनिंग होता है। ये क्लीनिंग सही होना है। सही कब होता है? ये सब काम वो माइक्रोब से जुड़कर ये काम करने का इलाज a doctor. See who is the doctor, real doctor now? To keep the doctor healthy, to keep the doctor right, हमारा सूर्य भगवान का ये प्रणाम करना बहुत जरूरी है। इसीलिए मैं बोलता हूँ हर जगह में बिना सूर्य नमस्कार there is no health. सब चीज ठीक ठाक है। So many people say, sir, I have been eating, I have been drinking, I have been this, but this fellow has forgotten Surya Namaskar. So स्वास्थ्य बनता है एक चीज से नहीं, ये जुड़ा हुआ हर चीज से बनता है। So many people have come and asked me, sir, I have done this, I have done this, but फिर भी हम सही नहीं हो रहा है। Because you have kept a doctor who is not completely functional.
मालूम हो रहा है क्या मैं बात कर रहा हूँ? बहुत सारे लोग मेरे पास हैं, हम Khamir भी पी रहे हैं, लेकिन they are not correcting the doctor. Every day this correction has to happen. ये तो सोचिए, आपको हम एक बार Khamir पी लिया, डॉक्टर को बिठा दिया, तो ये डॉक्टर सुबह से शाम तक काम किया, थक गया है, उसको नवचैतन्य देने के लिए ही ये काम करना है। उसके साथ साथ हमको विटामिन डी मिलता है, विटामिन विटामिन बी ट्वेल्व मिलता है, vitamin something that you cannot make is also going to be made because of this act. So यही है हमारा नॉन मटेरियल कनेक्शन। ये आहार सब कुछ मटेरियल कनेक्शंस है, इससे बिना हमको सूर्य भगवान का काम नहीं है। सो सूर्य भगवान आ रहा है, हम सूर्य नमस्कार कर रहे हैं, नहीं, ये माइक्रोब्स को नहीं बिठाने से क्या होता है? कोई काम नहीं बनता है। सो डॉक्टर भी बहुत जरूरी है। वो डॉक्टर को सही बिठाने के लिए ही एक तरीका है, हर आदमी दो दो दिन चुन चुन के हर दो दिन में पांच दाना का ये अंबली कहते हैं, हमारा दक्षिण भारत देश का शब्द है, हिंदी में Khamir बोलते हैं, फर्मेंटेड पॉरिज। हुआ ना बात? So why should we give so much importance to microbes? Because of हमारा ये आधुनिक शैली में हम चुन चुन के हमारा डॉक्टर को मार रहे हैं, हर रोज मार रहे हैं। And we are going and searching for these experts in multi speciality hospitals. इतना जरूरी है हम Millets ऐसी इसी तरीके से खाए, पहला पहला। सो, कोई भी हो, आपको Millets को खाने का तरीका यही पहला कदम है, पहला रूट है। एंड ये आपको हर रोज एक बार पीने से ये सब ठीक ठाक बैठ जाता है। सो, आपको बहुत सारा उद्बलन, वेरी अक्यूट कंडीशंस है, आपको सही तरीका Millets शुरू करने का यही है, और एक ही रास्ता है और कोई रास्ता नहीं है। So you are all right also, you are very good, you have no problem, you are not taking any tablet, फिर भी आपको Millets पे आना है तो पहले पहले ये शुरू करें आप। So minimum if you have no sickness, minimum one week आप सब छोड़ के अंबली पे आ जाना। तीन बार, पांच बार, छह बार अंबली पी लीजिए दिन में। जब भूख लगा तब ये पीना। उसके साथ साथ आप अचार भी खा सकते हैं। और डॉक्टर खादर बोला अचार खा सकता है, अचार तो बहुत ज़रूरी है हमारे लिए, क्योंकि विटामिन सी अचार से बनता है हमारा भारत देश में, कश्मीर से कन्याकुमारी तक।
बहुत ज़रूरी काम है। ले लोगों ने मॉडर्न डॉक्टर्स अचार नहीं खाना है, it is salty, don't eat, salt is very bad for you. Without, uh, see there are only two natural preservatives, one salt, one sugar. मैं शुगर के लिए बोला हूँ, another salt, because no microbes can grow if you have higher amount of salt, unless you go to the ocean and special microbes have to be present there. So नदी का पानी का microbes कुछ भी नहीं बच सकता है if you increase the salt concentration beyond three percent. So achar is a very good, so you, you have completely without microbes, but then after some period नमक में काम करने वाला microbes हम उगा सकते हैं, वो तो स्पेशल होता है, वो भी हमारे लिए ज़रूरत है, because the diversity of microbes we need is very very important. So इस दौर में हमको जरा सा अचार खाने का आदत डालना है, वो था हमारा जीवन शैली का एक बहुत सही गुण। You go to any place in India, without अचार खाना नहीं है। मेरी ग्रैंड माँ, मेरी दादी अचार नहीं देखा खाना तो ही छोड़ देता है। You don't have pickles, no no meal. It's so important, vitamin C. You may say, I will get it from pomegranate, I will get it from Banaras, Anaras, ये सब, but कहाँ मिलता है आम आदमी को? So vitamin C is very important and it is the most important thing. You have a small amount of pickle. वो आम का हो, लेमन का हो और गूसबेरी, क्या बोलते हैं हिंदी में, आमला की, आमला की, या ये सब sour things, खट्टी, that sour stuff, oxalic acid, tartaric acid, protocatechuic acid, ये बहुत इंपॉर्टेंट इंटरमीडिएट है। वो हमारा अम्बला, अम्बला ना, वो क्या होता है, अम्बला, अम्बला और लीफ, गोंगूरा बोलते हैं। सो, ये बहुत सारे चीज ऐसा डाइवर्सिफाइड सिस्टम्स में अंबाड़ी, अंबाड़ी that sour spinach कहते हैं। ओके, हमारा आंध्रा तो बहुत फेमस है गोंगूरा पचड़ी, गोंगूरा, महाराष्ट्र में अंबाड़ी बोलते हैं। वो तो very very important items, not for their material, वो क्या करता है हमको, this microbes को सही बिठाने का जरूरत है। क्यों माइक्रोब्स जरूरत है? हमारा पहला काम स्वास्थ्य का हर इंतजाम करने का, living thing in our term. So we have lost that connection.
ये Millets से हम वापस एक काम कर सकते हैं। So you don't need to worry whether it is multiple sclerosis और muscular dystrophy. Muscular dystrophy लिए क्या क्या चाहिए हमें मालूम नहीं है, डॉक्टर खादर को मालूम नहीं है। डॉक्टर खादर को ये मालूम है कि वो सही डॉक्टर को अंदर बिठाने का तरीका मालूम है। So my why should I worry about what he the doctor does? He will go and do his job because हर वक्त वो काम पे लगा हुआ है। उसको फिर और एक बार चैतन्य करने के लिए सूर्य भगवान है हमारे पास। सो, साल में आप हंड्रेड टू टू हंड्रेड सूर्य दर्शन करने से आपको साल भर स्वास्थ्य मिल जाता है। वही इन मटेरियल डोमेन में एक बार आप सूर्य नमस्कार लगाने से आपको इतना विटामिन डी मिलता है एंड जाके आपका जिगर में बैठता है कि आपको चार दिन उसका जरूरत नहीं है। So you go and do Surya Namaskar one day, you make enough vitamin D for four days. वो भगवान ने कैलकुलेट किया है, because out of three sixty five days you can only get hundred or two hundred very good sunrise days in any part of the world. So इतना कैलकुलेशंस किया है भगवान, and we have totally removed it from our life. यही है, ये इसका एक का एक जोड़ना है, सुनने का एक है, सुनने के बाद समझने का। इसलिए हम धीरे धीरे बोल रहे हैं और एक ही बात दो तीन तरीका से, दो तीन रूट से बता रहे हैं, because these are important steps. पहला कदम है ये, they are all very important first steps. आपका फाउंडेशन सही रहे then you can build any way you like. So ये दो तीन बात आप सही तरह से समझ लिया, सब कुछ बन जाता है। सो इसीलिए हम क्या खाना है क्या नहीं खाना है, डूस एंड डोंट्स हमको समझना है। Whatever you eat, see these things are happily managed in our body. हम कुछ भी करें, ये पहला कदम हमको सही रखना है। हमारा माइक्रोब्स का स्वास्थ्य हम हर वक्त ख्याल में रखना है, उसको नहीं हिलाना है। इसी दौर में हमको ये Khamir का प्रामुख्य बताना बहुत ज़रूरी है। वो हम हर जगह पे बात करते हैं, because if we do that right, सबका प्रॉब्लम खत्म हो जाता है। क्यों ये अंबली पीना है, ये क्यों Khamir खाना है, वो तो टेस्ट नहीं है। टेस्ट किसी से भी नहीं बनता है, राइस से बनता है नहीं है, पराठा से बनता नहीं है, कुछ भी नहीं बनता है। टेस्ट तो बनता है सब्जी से, स्पाइसेस से। इसीलिए हमको धनिया चाहिए, जीरा चाहिए, अदरक चाहिए, लहसुन, all these come at a different layers. But आप ऐसा भी ऐसा Khamir पीने से भी काम हो जाता है। But I am not asking you to eat only khamir. Khamir से साथ आप सब कुछ खा सकते हैं। In fact the best tasty khamir और अचार, simple, straight forward, anyone on this planet can make arrangements. And एक किलो का ये मिलेट सौ रुपया लगाने से आपको चालीस लोग Khamir पी सकते हैं। कितना हुआ हर आदमी के लिए? टू रुपीज फिफ्टी पैसा। इतना से इतना कमी दाम में आपको एक डॉक्टर मिलता है कहां पे? People say millets are very costly. कहां कॉस्ट हुआ है? आप लाके हमारा मैसूर में M D M S degree मिलने मिलने को आपको आठ करोड़ रुपए खर्च करना है। To get an M D M S degree, a fellow has to spend eight crores. आठ करोड़ खर्च करने के बाद आप डॉक्टर के पास जाके हमें फ्री इलाज दीजिए, क्या वो पागल है? बट सही डॉक्टर आपको दो रुपए में मिल रहा है। वो Millets से हमको बहुत सीधा साधा विधान में मिल सकता है। सो, हम उगा मिलेट उगाने से बहुत प्रॉब्लम्स है क्या? नहीं है। चार बारिश से हम ये Millets को उगा सकते हैं। Just twenty centimeters of rainfall, any place on this planet we can grow these grains. ये Millets इतना सुंदर दाना है कि कहां पे भी, रोड पे भी, on the road side, kilometers after kilometers लगा दीजिए, वो उगा जाता है। These are called C four foods. ये सी फोर फूड्स का बहुत मुख्य गुण है कि सब सॉइल को बांध के रखे।
So you want to save soil, grow the millets. Because the soil surface we are losing by floods, we are losing by wind, we are losing by sun. I'm not talking about fertilizers, pesticides, गेहूं उगाने से, राइस उगाने से, ये ची गन्नी उगाने से हम खो रहा है, वो तो सही है, लेकिन ऐसा ही ऐसा नेचर में भी हम सब सॉइल, टॉप सॉइल को खोते हैं। ये तीन natural processes we lose. Even to save from that natural process, हम ये सी फोर ग्रास, ये कहते हैं सी फोर घास को हम उगाने से टॉप सॉइल को बचा सकते हैं। कैसे? लाखों लाखों एकड़ में हम डाल सकते हैं ये दाना। एक बार डाला तो बस, it will keep repeating itself. ये नेचर में होता है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, लॉन्स को लगा रहे हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड ग्रास को, हर्बिसाइड रिडन वो मैट पे डाल के हम हमारा घर के आसपास लगा रहे हैं। So what means when you step on that lawn, you are stepping on herbicide. इतना से बुरा काम आपके लिए आप कर सकते हैं?
ये सब इंडस्ट्रियलाइजेशन, कमर्शियलाइजेशन से वजह से हो रहा है। हम एक भी सवाल नहीं पूछ रहे हैं, एक भी सवाल नहीं पूछ रहे हैं। इस सब का एक ही जवाब है, हम नेचर के साथ जुड़े। जैसा वैसा ही हम Khamir खाने से हमारा पेट का एक कनेक्शन बन जाए नेचर से, रियल नेचुरल कनेक्शन हो जाए, वो Millets आपको दे सकते हैं।